मारुती सेजूकी, मारुती सुझुकी अपनी पहली इलेक्ट्रिक कार AVEX Concept Electric SUV, EVX Concept Electric SUV को साल 2025 में लॉंच कर सकती है. इस बहुप्रतीक्षित लॉंच से पहले, EV को यूरोप में All Black Camouflage में टेस्टिंग के दोरान देखा गया है. एवेक्स कॉंसेप्ट को मारुती सुजुकी ने इस साल की शुरुआत में आटो एक्सपो 2023 के दौरान प्रदर्शित किया था जन्वरी में ग्लोबल एन्वील के बाद यह पहली बार है कि इलेक्ट्रिक SUV को सड़क पर देखा गया है लुक और डिजाइन मारुती सुजुकी एवेक्स कॉंसेप्ट की टेस्ट म्यूल को पोलेंड के क्राकों की सड़कों पर टेस्टिंग के दौरान देखा गया आटो एक्सपो के दौरान दिखाए गए प्रोटोटाइप के उलट, टेस्टिंग मॉडल में अलोई वील्स का एक अलग सेट मिलता है और इसका लुक प्रोडक्शन मॉडल के काफी नजदीक लगता है जाहिर तोर पर, कॉंसेप्ट वर्जन और पोलेंड में देखी गई टेस्टिंग यूनिट के बीच कोई बड़ा अंतर नहीं है आटो एक्सपो में हुई थी पेश इवी को अबन पसनल मोबिलिटी के लिए डिजाइन किया गया है और यह मजबूत सुजुकी 4X4 ड्राइव क्षमता के साथ आती है आटो एक्सपो के दोरान प्रदर्शित कॉंसेप्ट वर्जन में एरोडाइनेमिक सिल्हूट, लंबे वील बेस, छोटे ओवहेंग और आप्टिमम ग्राउंड क्लियरेंस के साथ सुजुकी की सिगनेचर एस्यूवी डिजाइन देखने को मिला था मारुती सुजुकी एवेक्स इलेक्ट्रिक कॉंसेप्ट एस्यूवी कंपनी की पहली ग्लोबल स्ट्राटेजिक इवी होगी यह एक छोटा और कॉंपेक्ट मॉडल है, जो मारुती की फ्लेक्शिप एस्यूवी ब्रेजा के साइज का है मारुती सुजुकी ने कहा कि कॉंसेप्ट मॉडल की लंबाए 4300 मिलीमीटर, चोड़ाए 1800 मिलीमीटर और उचाए 1600 मिलीमीटर है उम्मीद है कि इसका प्रोडक्शन वर्जन भी इसी साइज का होगा आगामी एवेक्स इलेक्ट्रिक एस्यूवी के बारे में बहुत कम डिटेल्स सामने आई है कार निर्माता ने पहले पुष्टी की थी कि इवी बैटरी पैक से लेस होगी लॉंच होने पर मारुती सुजुकी एवेक्स इलेक्ट्रिक वहन एक बार चार्ज करने पर 550 किलोमीटर तक की ड्राइविंग रेंज दे सकती है नया प्लेटफॉर्म मारुती सुजुकी ने यह भी पुष्टी की है कि एवेक्स कॉंसेप्ट का डेडिकेटड इवी प्लेटफॉर्म सुरक्षित बैटरी टेकनोलोजी के साथ आएगा इसे एक आरामदायक केविन मुहया कराने के लिए डिजाइन किया गया है जिसमें विबिन कनेक्टिट फीचर्स मिलती है